नमस्कार, मैं प्रवीण कुमार पिछले 12 साल से रीजनिंग विषय पढ़ा रहा हूँ। अभी हम रीजनिंग के एक टॉपिक आकृतियों को गिनना उसके बारे में पढ़ेंगे। और आकृतियों को गिनने में सबसे पहले मैंने चुना है त्रिभुज की आकृतियाँ। अब त्रिभुज की आकृतियाँ दो प्रकार की हो सकती है, एक तो फिक्स आकृति और एक बेसिक आकृति। मोस्ट ऑफ सवाल जो होते हैं फिक्स और बेसिक दोनों का मिला जुला रूप होता है, लेकिन फिक्स आकृतियों को बेसिक काउंटिंग नहीं कर सकते कि एक त्रिभुज दो त्रिभुज, उनको करने के लिए ट्रिक्स काम में ले जाते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने सबसे पहले चुना है बॉक्स पर आधारित आकृतियाँ। अब बात करते हैं बॉक्स मैंने किसे बोला, एक वर्ग या आयत जिसके दो विकीर्ण आपस में मिलते हों हम उसे बॉक्स बोलेंगे। अब ऐसे आकृतियों को गिनने के लिए क्या करेंगे, देखें जैसे इसमें एक दो तीन चार, यानी इस आकृति में चार पार्ट बन रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, पहले पार्ट गिनेंगे और फिर उसका डबल लिख देंगे, तो आपके पास त्रिभुज की संख्या अपने आप ही आ जाएगी, तो काउंट करने की जरूरत ही नहीं है। तो इसमें देखें एक दो तीन चार पांच, तो यहां कितना हो जाएगा पांच गुणा में दो यानी कि दस त्रिभुज। वैसे ही तीसरी आकृति में देखें, तीसरी आकृति में है एक दो तीन चार पांच छह, यानी कि इसमें छह, तो क्या करेंगे छह गुणा में दो यानी कि बारह, तो हम कहेंगे इस आकृति में बारह त्रिभुज है। वैसे ही आगे देखें एक दो तीन चार पांच छह, इसमें भी छह ही है, तो क्या करेंगे छह गुणा में दो यानी कि बारह। वैसे ही नेक्स्ट में एक दो तीन चार पांच छह सात, इसमें है सात, तो सात गुणा दो चौदह, तो हम कहेंगे इस आकृति में चौदह त्रिभुज है। वैसे ही कुछ दो आकृतियां और दे रखी हैं, उनको देखते हैं। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इसमें आठ हैं, तो हम क्या करेंगे आठ गुणा में दो यानी कि कितनी आकृति हो गई सोलह आकृति। देखिए यहां पे दो आकृतियां मिला रखी हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहली आकृति चेक करते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो पहली आकृति में आठ हैं तो इसका हो जाएगा आठ गुणा दो यानी कि सोलह। तो दूसरी जो बड़ी आकृति वो भी सेम ऐसी है तो उसमें भी सोलह ही होंगे, तो हम कहेंगे सोलह इसमें और सोलह इसमें, और सोलह प्लस सोलह कितने हो जाएंगे बत्तीस त्रिभुज। तो जब भी सिंगल बॉक्स दे रखा हो तो वहां पर आप तरीका क्या अपनाएंगे, पार्ट गुणा दो का, यानी कि सबसे पहले हमें पार्ट को चेक करना है कि वो आकृति कितने पार्ट में है और उसके बाद हम उसे डबल कर देंगे तो त्रिभुजों की संख्या अपने आप ही आ जाएगी। फिर इसके बाद क्या होगा कि वो बॉक्स बढ़ा सकता है, यानी कि एक बॉक्स के बजाय दो बॉक्स दे दे, तीन दे दे, चार दे दे, पांच, अनंत तक कितने भी दे सकता है। अगर ऐसी स्थिति आ जाए तो हम उसे कैसे हल करेंगे वो देखें। इसके बाद में कुछ आकृतियां मैंने बना रखी हैं, देखें तो यहाँ पर सबसे पहले दो बॉक्स दे रखे हैं, इसमें तीन बॉक्स दे रखे हैं और इधर चार बॉक्स दे रखे हैं। अगर हम इसको ऐसे करें जैसे जनरली मोस्ट ऑफ़ विद्यार्थी करते भी हैं कि पहले जो हमने पहले पढ़ा कि इसमें एक दो तीन चार यानी कि आठ हैं, आठ इसमें और आठ इसमें सोलह, लेकिन ध्यान रखें ये दो बॉक्स आपस में जब मिल गए तो ये वाला एक त्रिभुज और बन गया सत्रह और एक ये त्रिभुज और बन गया अठारह। तो इस प्रकार के आकृतियों में कुछ एक्स्ट्रा त्रिभुज भी बन जाते हैं। छोटी आकृति होने पर आमतौर पर विद्यार्थी से गिन लेते हैं, लेकिन जब ये आकृति ऐसे बड़ी आकार में आ जाए तो उनकी गिनती में कुछ ना कुछ त्रिभुज मिस हो जाते हैं। तो इसके लिए मैं दूसरा तरीका बताता हूँ, एकदम सीधा और सरल सा, जिसमें हमें ये एक्स्ट्रा त्रिभुज भी काउंट करने की ज़रूरत ना पड़े। तो कैसे टेकल करें वो देखिए। सबसे पहले आप बॉक्स गिने, जैसे इसमें कितने बॉक्स हैं, तो इसमें बॉक्स की संख्या है दो, इसमें एक दो तीन, इसमें बॉक्स की संख्या है तीन, एक दो तीन चार, इसमें बॉक्स की संख्या है चार। आप सबसे पहले कितने बॉक्स दे रखे हैं उसको काउंट करो, तो यहाँ पे दो हैं और फिर उसे आप दस से गुणा कर दो और उसके बाद में हमेशा दो घटा दो, हमेशा दो घटा दो, तो कितना आ जाएगा अट्ठारह त्रिभुज। इसको भी आप क्या करेंगे, दस से गुणा करेंगे, तीस हो गया, और तीस में से दो कम कर देंगे तो कितना हो गया अट्ठाईस। वैसे ही यहां करेंगे, सबसे पहले बॉक्स चार हो गए, गुणा कर दिया इसको दस से, दस को चार से गुणा किया चालीस आया, उसमें से दो कम करना है अड़तीस। तो दूसरा नियम मैंने क्या बताया कि यदि बॉक्स की संख्या एक से ज़्यादा दे रखी हो तो हम क्या करेंगे कि जितने भी बॉक्स दे रखे हैं उन बॉक्स को दस से गुणा कर देंगे और दस से गुणा करने के बाद में दो घटा देंगे। अब बात करते हैं कि बॉक्स यहां आपने देखा सारे बॉक्स सीध में दे रखे थे, एक लाइन में थे, कोई भी बॉक्स अपनी लाइन तोड़ के नहीं आ रहा। जैसे मान लो अगर कोई एक्स्ट्रा बॉक्स यहां डाल दिया होता ऐसे, मान लो कोई एक्स्ट्रा बॉक्स यहां डाल दे या यहां डाल दे, तो हम कहेंगे इसमें बॉक्स एक्स्ट्रा दे रखे हो, तब क्या करें। कुछ आकृतियां मैंने बना रखी हैं, देखें तो यहां देखें, अगर ये सीध लाइन है, एकदम सीधी लाइन है, तो ये एक्स्ट्रा बॉक्स है। अगर ये सीधी लाइन है तो ये एक्स्ट्रा बॉक्स है। जहां भी ज्यादा बॉक्स दे रखे हैं एक सीध में, वो तो बॉक्स की कतार हो जाएगी और उस कतार को तोड़कर कोई भी बॉक्स अपनी पोजीशन बदल रहा है वो एक्स्ट्रा बॉक्स हो जाएगा। तो यहां पर एक दो तीन, तो ये हम कहेंगे बॉक्स इस अरेंजमेंट में लगाए गए हैं और ये बॉक्स ऐसा है जो इस कतार को तोड़ रहा है, तो ये एक्स्ट्रा बॉक्स हो जाएगा। यहां पर कुछ भी मान लो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये एक्स्ट्रा मान लिया चाहे ये मान लेते हैं। यहां पर देखें एक दो तीन, एक दो तीन, दोनों स्थितियों में बराबर है, तो आपकी मर्जी, कुछ भी मानो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इन बॉक्स को कैसे हल करें वो देखें। पहला काम जो मैंने बताया, आपका पहला काम वही है जो अभी थोड़ी देर पहले किया। बॉक्स कितने हैं वो गिनने हैं, एक दो तीन, इसमें तो बॉक्स हैं तीन। पहला काम तो यहां पे देखेंगे एक दो तीन चार, यहां कितने बॉक्स हैं चार, यहां पर एक दो तीन चार पांच, यहां पर हैं पांच बॉक्स। दूसरा काम मैंने बताया दस से गुणा करने के बाद में दो कम कर देंगे, तो यहां पर दस से गुणा किया, रिजल्ट आया तीस, तीस में से दो कम कर दिया, अपने पास आ गया अट्ठाईस। लेकिन ध्यान रखिए अट्ठाईस त्रिभुज तो इसमें तब होते जब ये वाला बॉक्स यहां के बजाय यहां होता, या ये वाला बॉक्स यहां के बजाय यहां होता। लेकिन अब इसमें हम ये कहेंगे अट्ठाईस नहीं, इसमें अट्ठाईस प्लस है। इसमें भी यही करेंगे, दस गुणा में ये हो गया चालीस, फिर चालीस में से हमने दो कम कर दिए, ये हो गया अड़तीस। तो अड़तीस कब होते जब ये बॉक्स यहां होता, तो हम कहेंगे इसमें अड़तीस बॉक्स नहीं है, अड़तीस प्लस है। प्लस क्या है इसके बाद देखेंगे। तो यहां भी हम क्या करेंगे, पचास माइनस दो अड़तालीस, अड़तालीस नहीं है इसमें, अड़तालीस प्लस है। अब छोटा सा दो नियम ध्यान रखेंगे, वो क्या है देखें। ये बॉक्स देखा जाए तो ये बॉक्स बैठा है किनारे पर, और ये वाला बॉक्स देखा जाए तो ये बॉक्स बैठा है मध्य में, यानी कि बीच में। तो इस प्रकार की आकृतियों में एक्स्ट्रा बॉक्स दो पोजीशन लेके बैठा होता है, या तो वो किनारे पे जाएगा या वो मध्य में जाएगा, या तो वो किनारे पे जाएगा या वो मध्य में जाएगा। अगर किनारे पे आता है तो एक्स्ट्रा क्या है, अगर बॉक्स किनारे पर दे रखा है, एक बॉक्स एक्स्ट्रा किनारे पर तो एक प्लस कर दो, दो बॉक्स दो किनारों पर है तो दो प्लस कर दो। तो यहां पर हम क्या करेंगे, इसके लिए सिर्फ प्लस का एक कर देंगे और अपना आंसर आ जाएगा ट्वेंटी नाइन। अगर बॉक्स मध्य में है तो प्रत्येक मध्य के बॉक्स के लिए तीन प्लस करेंगे, किनारे के लिए एक प्लस करेंगे। तो यहां हम कर देंगे सीधा सीधा तीन प्लस, अपने पास में आ गया फोर्टी वन। यहां पर थोड़ा सा ध्यान देना है, यहां सबसे पहले तो मध्य में दो बॉक्स हैं, तो तीन इसके लिए, तीन इसके लिए, तो यहां तीन प्लस तीन हो गया छह। लेकिन यहां कुछ एक्स्ट्रा बॉक्स और भी आते हैं, तो ये ध्यान रखें क्या है, अगर एक्स्ट्रा बॉक्स की पोजीशन आमने सामने आ जाए दो एक्स्ट्रा बॉक्स की पोजीशन आमने सामने आ जाए और उनकी पोजीशन यदि मध्य में दे रखी हो तो प्लस का दो और होगा। और यहाँ पर अगर मान लो मैं इसको कतार ऐसे मानता और ये दो एक्स्ट्रा मानता, किनारों पर होने पर प्लस का वन एक्स्ट्रा हो जाता है। तो यहाँ पर दो एक्स्ट्रा और आए हैं तो यहाँ पर अपना आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा छप्पन त्रिभुज। अब आप खुद समझदार हैं कि 29, 41 और 56 ये जो नंबर हैं ये इतने ज़्यादा हैं, अगर इनको बेसिक काउंटिंग से करने लग गए तो मेरे हिसाब से पाँच में छः मिनट में एक सवाल ही होना, वो भी सही हो ये पता नहीं चलता। लेकिन ऐसी आकृतियों को हम कैसे हल करेंगे? फिक्स नियम से। फिक्स नियम आपको याद रखने जो मैंने बताया। अब हम बात करते हैं इसके बाद में भी इसमें कुछ और चेंज कर सकता है एग्जामिनर। वो क्या चेंज कर सकता है? कुछ दो तीन आकृति मैंने बना रखी है, देखें। अब की बार इसने क्या किया, बॉक्स दे रखे हैं, एक्स्ट्रा बॉक्स भी दे रखा है और इसके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा लाइनें भी दे रखी हैं। यहाँ भी सेम ऐसा ही हुआ। तो अब कैसे करेंगे, अपना तरीका वही है, स्टेप टू स्टेप। सबसे पहला काम है अपना बॉक्स की काउंटिंग। एक दो तीन, इस आकृति में कितने बॉक्स हैं? तीन बॉक्स हैं। एक दो तीन और चार, इस आकृति में चार बॉक्स हैं। फिर गुणा करेंगे हमेशा दस से तीस, तीस में से फिर दो कम कर दिया, अपने पास में आ गया अट्ठाईस, लेकिन हम कहेंगे अट्ठाईस नहीं है, अट्ठाईस प्लस है। तो यहाँ भी सेम यही काम करना है, चालीस और चालीस में से दो गया अड़तीस, अड़तीस नहीं अड़तीस प्लस है। कैसे, अभी मैंने पीछे समझाया था। अब बात करते हैं कि एक्स्ट्रा बॉक्स कितने हैं। इसमें एक्स्ट्रा बॉक्स एक है, इसमें भी एक्स्ट्रा बॉक्स एक है, यहां पर एक्स्ट्रा बॉक्स किनारे पर है और जब एक्स्ट्रा बॉक्स किनारे पर होता है तो प्लस एक करता है। यहां पर एक्स्ट्रा बॉक्स मध्य में है और जब एक्स्ट्रा बॉक्स मध्य में होता है तो प्लस का तीन करता है। तो यहां पर प्लस का एक हो जाएगा, तो यहां पर यहां प्लस एक होते हो गया ट्वेंटी नाइन, यहां प्लस थ्री होते ही ये हो गया फोर्टी वन। लेकिन अब इसके आगे भी है, वो हम देखते हैं वो क्या है। अगर इस प्रकार से एक तिरछी लाइन दे रखी हो एक्स्ट्रा बॉक्स के साथ में, तो वो एक लाइन तीन त्रिभुज और प्लस कर देती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि उनतीस में अब हमें थ्री और प्लस करना है और अपना जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा थर्टी टू। यहां पर भी देखें तो दो लाइनें हैं, एक ये रही और एक ये रही, तो तीन इसका और तीन इसका, तीन प्लस तीन हो गया छह, और यहां पर अपना जो आंसर आ गया वो आंसर आ गया फोर्टी सेवन।
अब और क्या कर सकता है इस प्रकार की आकृतियों में? मोस्ट ऑफ़ शेप तो उसका फाइनल यही होता है। अब वो कर सकता है कि दो बॉक्स पूरे रूप में दे दे, दो लाइनों में दे दे। कैसे? जैसे मैंने कुछ आकृति बना रखी है, देखें पहले यहाँ। यहाँ पर देखें, अब की बार एक्स्ट्रा बॉक्स नहीं है, कंप्लीट बॉक्स है, और कंप्लीट बॉक्स है दो लाइनों में। ये दो सवाल कई बार एग्ज़ाम में आए हुए हैं, कई बच्चे इनको रटके ही रखते हैं। चलो रट्टा भी रखना अच्छी बात है, लेकिन अगर ये मान लो चार या पाँच में आ जाए तो क्या करें? कुछ नहीं करना, इसके लिए भी हम तरीका अपनाएँगे। क्या है देखें, जब इस प्रकार से दो लाइनों में दे रखे हो बॉक्स तो क्या करेंगे हम? सबसे पहले जो ये है, यहाँ पर एक सिंगल बॉक्स की कतार के लिए दस लिखेंगे। जैसे यहाँ पर ये लाइन बन रही है तो एक दो तीन, हमेशा दो दो बॉक्स के अरेंजमेंट करने हैं। तो आप पहले नंबर, पहले बॉक्स के ऊपर दस लिख लेंगे। यहाँ पर एक दो तीन चार, दो दो बॉक्स लेके चल रहे हैं। तो यहाँ पर हो गया चार, तो यहाँ पर पहले बॉक्स के नीचे लिखना है दस, सिंपल सा है। उसके बाद नंबर आगे काउंट करेंगे तो यहाँ हो गया ग्यारह, यहाँ हो जाएगा ग्यारह और यहाँ हो जाएगा बारह। यहाँ पर दस, फिर ग्यारह, फिर बारह, फिर तेरह। अब इसके बाद दूसरा काम क्या करना है, बॉक्स कितने हैं, एक दो तीन चार। जो लास्ट नंबर आया है उस नंबर को, उस नंबर की जो बॉक्स की संख्या मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो 11 गुणा चार मतलब चौवालीस, तो हम कहेंगे इस आकृति में चौवालीस त्रिभुज है। यहाँ पर एक दस ग्यारह बारह लास्ट नंबर है बारह, तो यहाँ लास्ट नंबर को संख्या से गुणा कर देंगे बॉक्स की, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये हो गया बारह गुणा छः यानी कि बहत्तर त्रिभुज। तो हम कहेंगे इस आकृति में चौवालीस त्रिभुज हैं, उसी प्रकार इस आकृति में बहत्तर त्रिभुज हैं। यहाँ पर लास्ट नंबर है तेरह, तो इस नंबर को उठाएँगे और फिर बॉक्स की संख्या से मल्टीप्लाई कर देंगे, एक दो तीन चार, चार ऊपर चार नीचे आठ, तो यहाँ पर हो जाएगा गुणा आठ, और तेरह को जब आठ से गुणा करेंगे तो अपने पास उत्तर आएगा एक सौ चार। तो इस प्रकार की आकृति बेसिक काउंटिंग नहीं हो सकती है, फिक्स आकृतियों में ही आते हैं और फिक्स नियम आपको याद रखने हैं। मैंने कुछ नियम आपको बताए। अब हम आगे बढ़ते हैं, कुछ अलग-अलग शेप्स और आ जाती हैं।